Hey everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskir. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट SEO proposals और मैं आपको दिखाने वाला हूँ किस टाइप से एक आप SEO proposal create कर सकते हैं और उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। तो कुछ जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, जब वो आप यहाँ पर देख लेंगे किन किन चीज़ों को मैंने SEO proposal में मेंशन किया तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी हो जाएगी कि किस टाइप से जो है आप SEO के प्रपोजल को आप बना सकते हैं और किस टाइप से उसको अपने क्लाइंट को आप सेंड कर सकते हैं। तो एक चीज़ जो मैंने आपको पहले ही बताई थी कि आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी आप प्रपोजल बना रहे हो, चाहे किसी भी फील्ड का हो, ज़रूरी नहीं वो SEO का ही हो, हो सकता है गूगल एड्स का हो, Facebook का एड्स का हो, या फिर कंप्लीट 360 डिजिटल मार्केटिंग की जो सर्विसेज हैं उनका हो। जो भी आप प्रपोजल बना रहे हैं आप उसको कस्टमाइज ज़रूर करें। अब जब हम कस्टमाइजेशन की बात करते हैं तो प्रपोजल में कस्टमाइजेशन इस चीज़ से आता है कि आपने पहले जो एक बेसिक सा ऑडिट किया है, ठीक है, जो बेसिक सा ऑडिट किया आपने उनकी वेबसाइट का, जैसे मैं SEO की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, राइट, तो उसी से हम बड़े सारे पॉइंट्स निकालते हैं और फिर उनको हम लोग अपने प्रपोजल में मेंशन करते हैं। तो यहाँ पर हमें एक बेसिक सा ऑडिट भी करना पड़ेगा और बेसिक से जो हमारा ऑडिट होगा उसमें हमारी क्या क्या चीज़ें होंगी। एक तो हम लोग बड़े सारे पैरामीटर्स पे, जो कॉमन पैरामीटर्स हैं ऑन पेज के, ठीक है, ऑफ पेज के जो कॉमन पैरामीटर्स हैं उनके ऊपर हम लोग एक रिपोर्ट क्रिएट करेंगे और रिपोर्ट क्रिएट करने के बाद हम उसमें कुछ सजेशंस भी मेंशन करेंगे, ये सजेशंस हमारी तरफ से हो सकते हैं। उसके बाद हम बताएंगे कि हम क्या चीज़ें करने वाले हैं, कितने कीवर्ड्स के ऊपर हम रैंकिंग करने वाले हैं, हमारी जो टाइमलाइन है वो किस हिसाब से रहेगी, हम किस टाइप से जो है ओवर the time किस टाइप से हम लोग इस प्रोजेक्ट को हैंडल करेंगे, किस टाइप से हम अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, वो सारी चीज़ें जो है आपके फिर प्रपोजल में टाइमलाइन में वो सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, प्राइसिंग वगैरह और क्या क्या चीज़ें हम देने वाले हैं वो सारी चीज़ें वहाँ पर इंक्लूड होती हैं, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि फाइनली प्रपोजल तैयार होने से पहले आपको अपने क्लाइंट की या जो प्रॉस्पेक्ट है उसकी जो वेबसाइट है उसका एक बेसिक ऑडिट करना पड़ेगा और उसकी मैं रिपोर्ट आपको दिखा सकता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर एक बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है यहाँ पर, फाइन। तो यहाँ पर जो मेन कीवर्ड्स हैं जिनके ऊपर फोकस किया गया वो ये कीवर्ड्स हैं, ठीक है, जब वेबसाइट को ऑडिट किया गया और उनके वॉल्यूम क्या है, सर्च वॉल्यूम क्या है। उसके बाद देखो आप यहाँ पर ऑन पेज की रिपोर्ट है, टाइटल टैग में क्या मिसिंग है, ठीक है, मेटा डिस्क्रिप्शन सही है या नहीं है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, मेटा कीवर्ड्स, ठीक है, एंड उसके बाद जो टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है, कीवर्ड्स है वो किस टाइप से हैं, URL सही है या नहीं है। उसके बाद जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं उनकी जो वेबसाइट है उनकी वेबसाइट्स किस टाइप की है, जो मेन हमारे कॉम्पिटिटर्स परफॉर्म कर रहे हैं उनकी वेबसाइट किस टाइप की है, ठीक है। आपके लिए सजेशंस कि ऑन पेज पे आप और क्या चीज़ें कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर एक एक करके मेंशन करी गई हैं कि आप ऑन पेज में क्या कर सकते हैं, आप ऑफ पेज में क्या कर सकते हैं, कॉम्पिटिटर्स की जो मेन वेबसाइट्स हैं वो कौन कौन सी हैं और उन्होंने किस तरीके से जो स्टैंडर्ड हैं गूगल के उनको फॉलो किया हुआ है और क्या क्या चीज़ें उन्होंने की है जो हमने नहीं करी है और वो रैंक हो रहा है। तो इस टाइप से आप एक मिक्स बना सकते हैं कि आप जो वेबसाइट को ऑडिट कर रहे हैं उनमें क्या चीज़ें हैं, ठीक है, किन पैरामीटर्स के ऊपर आप उसको ऑडिट कर रहे हैं। प्रेजेंटेशन आपका कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर आप देख रहे हो ये एक PDF है, आप जो है PPT के फॉर्म में बना सकते हो और जिस भी तरीके से आप प्रेजेंट करना चाहो आप प्रेजेंट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोगों ने हर चीज़ को मेंशन किया हुआ है कि यहाँ पर आपको जो है अलग अलग जो कॉम्पिटिटर्स की वेबसाइट है उनमें क्या देखने को मिल रहा है और वो किस टाइप से हमारी वेबसाइट से आगे हैं। तो ये सारी चीज़ें आप मेंशन करेंगे। उसके बाद ऑफ पेज की भी रिपोर्ट अगर आप देखोगे यहाँ पर तो वो भी मेंशन है, यहाँ पर स्कीमा से रिलेटेड सजेशंस हैं। तो इस टाइप से चीज़ें आप बताओगे। This is something which we call it as customization. तो इस टाइप की कस्टमाइज्ड अप्रोच हमें उन्हें बतानी पड़ेगी कि आपकी वेबसाइट में क्या कमी है और किस टाइप से हम उस कमी को दूर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम स्टेप्स क्या फॉलो करेंगे हम लोग बैकलिंक्स को बनाने के लिए, ये भी आप देखो 100% आप स्ट्रैटेजी नहीं बताने वाले हो, बट बहुत सारी चीज़ें जो है वो आप मेंशन करने वाले हो। तो इस टाइप से हमें एक बेसिक ऑडिट की जो हमारी रिपोर्ट है उसको भी हमें साथ में रखना पड़ेगा, क्योंकि आपने क्या स्टडी करी, किस बेसिस पे आपने प्रपोजल दे दी, क्या आप वेबसाइट की स्टडी नहीं करोगे उसके बाद ही तो आप प्रपोजल दोगे, है ना। तो यहाँ पर आप देखो ये प्रपोजल है, तो वो एक बेसिक ऑडिट था, उसी के रेफरेंस से ये एक प्रपोजल बना हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि SEO की सर्विस से रिलेटेड ये प्रपोजल है। और यहाँ पर हम क्लाइंट की डिटेल लिख देंगे, यहाँ पर प्रिपेयर्ड बाय लिखा हुआ है, ठीक है। इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा लिखा हुआ है कि किस टाइप से जो SEO है वो आपके बिजनेस को हेल्प करने वाला है, ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बेनिफिट्स क्या हैं, हमें क्यों चूज़ करें, हमारी कुछ USPs जो है वो यहाँ पर हम मेंशन कर सकते हैं, जो हमारा क्लाइंटेल है वो हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद जो प्रोजेक्ट है उसका शेड्यूल क्या रहेगा, तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो टाइमलाइन है हमारी वो फर्स्ट मंथ क्या रहेगी, सेकंड मंथ क्या रहेगा, थर्ड मंथ क्या रहेगा, इसको ब्रेक किया गया। पहले मंथ वेबसाइट डिज़ाइन होगी, ऑनबोर्डिंग होगी, वेबसाइट का रिव्यू होगा, डिटेल रिव्यू, स्ट्रैटेजी डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें फर्स्ट मंथ होंगी। कुछ ऑन पेज का काम भी शुरू हो जाता है पैरेलली, कुछ थोड़ा सा ऑफ पेज का भी काम शुरू हो जाता है, बट मेजर यही चीज़ होती है। क्योंकि इस मंथ को भी मैंने ब्रेक किया है, क्योंकि क्लाइंट आपसे पूछ सकता है कि बस इतने से ही टास्क होंगे पहले मंथ में और कुछ नहीं होगा। तो अगर हम लोग नीचे आए, यहाँ पर आप देख सकते हो मंथ 1 टास्क, तो ये देखो ये सारे ब्रेक हैं, ठीक है, कि बेसिक जो हमारी SEO audit है वो होगा, रिपोर्ट आपके बनेगा, ठीक है। रिपोर्ट किस बेसिस पे, कीवर्ड के रैंकिंग पे, पॉपुलर पेजेस के बेसिस पे, बैकलिंक के बेसिस पे, साइट अथॉरिटी के बेसिस पे, सोशल मीडिया प्रेजेंस क्या है। उसके बाद मीटिंग्स होंगी, मीटिंग्स में ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हमारा इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज होगा। उसके बाद कीवर्ड रिसर्च जो है जो यहाँ पर करी गई है, ठीक है, जो रिपोर्ट भेजी गई उसके बेसिस पे फाइनल होंगी चीज़ें। तो ऐसा नहीं कि फर्स्ट मंथ काम नहीं रहता, बहुत सारे काम रहते हैं। उसके बाद यहीं पर सारी स्ट्रैटेजी बनेगी ऑन पेज की, ऑफ पेज की, तो वो डिटेल स्ट्रैटेजी बनेगी और उन्हीं के बेसिस पे हम लोग दूसरे महीने और तीसरे महीने अपना काम करेंगे, यानी कि ऑन पेज हमारा होगा और उसी के साथ साथ जो है हमारा ऑफ पेज भी स्टार्ट हो जाएगा। तो इस टाइप से हमने कंप्लीट जो हमारी SEO की टाइमलाइन है वो यहाँ पर मेंशन करी है। तो मंथ वाइज आप देख सकते हो। उसके बाद मंथ को भी ब्रेक किया गया हुआ है। Before begin we would like to have a quick meeting to discuss your goals, demographics, competitors, इन सारी चीज़ों के बारे में हमें पता होना चाहिए। Will also need site access and login information.
such as Google Analytics and Webmaster Tools. तो इन सारी चीज़ों को भी आपको मेंशन करना है कि इन सारी चीज़ों में एक्चुअली टाइम लगता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें आप अपनी टाइमलाइन में मेंशन करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि यह हमारे मंथ 1 की चीज़ें थी। उसके बाद मंथ 2 में जो हम टास्क करेंगे वो आप देख सकते हो। अगर वेबसाइट लॉन्च करनी होगी, मतलब नई वेबसाइट बन रही तो हम वेबसाइट लॉन्च कर लेंगे। ये केस डिपेंड करता है कि अगर नई वेबसाइट बननी होगी। उसके बाद जो हम लोगों ने ऑन पेज की स्ट्रैटेजी बनाई उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू करेंगे, ठीक है। वेबसाइट अथॉरिटी वगैरह के लिए जो भी चीज़ें हैं उनको इम्प्लीमेंट करेंगे। लिंक बिल्डिंग की जो स्ट्रैटेजीज हैं उनको इम्प्लीमेंट करेंगे। जो भी हमारे चेकलिस्ट बनेगी, क्योंकि इस सारी चीज़ों को काम करने की हमारी चेकलिस्ट बनेगी ना, तो वो चेकलिस्ट जो है वो क्लाइंट को डिलीवर करी जाएगी। तो इस टाइप से आपको क्लाइंट ओरिएंटेड सारी चीज़ें मेंशन करनी है। उसके बाद मंथ 3 के टास्क आप देख सकते हो किस टाइप से हमारी रिपोर्ट्स बनेंगे। Monthly SEO audit report and key metric report जो है वो यहाँ से जानी शुरू हो जाएंगी। वैसे पहले और दूसरे महीने की भी रिपोर्ट जाएगी, बट यहाँ से हम थोड़ा सा ट्रैक पे आ जाएंगे, क्योंकि इनिशियली सेटअप होने में थोड़ा सा एक आधे महीने लग जाते हैं और उसके बाद हम ट्रैक पे आ जाते हैं। उसके बाद हमारी रेगुलर रिपोर्ट जानी शुरू होती है। जैसे आज अगर क्लाइंट ने आपको प्रोजेक्ट दिया है, ठीक है, कि आपको 10 कीवर्ड्स के ऊपर काम करना है, इन 15 कीवर्ड्स के ऊपर काम करना है, तो वो अगले महीने आपसे नहीं पूछने लगता है कि भाई मेरे जो है रैंकिंग बहुत ज़्यादा इंप्रूव नहीं हुई, ठीक है। वो थोड़े टाइम के बाद ही आपसे पूछेगा, 2 महीने बाद, 2.5 महीने बाद वो पूछना शुरू करेगा, क्योंकि थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की वेबसाइट का जो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं। अगर आप बहुत बड़ी वेबसाइट का सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं तो ऑन पेज में ही टाइम लग जाता है, है ना, क्योंकि बहुत सारे पेजेस वगैरह इन्वॉल्व होंगे। तो वेबसाइट अभी किस फेज में है, किस स्ट्रक्चर में है, कितनी चीज़ों की अभी उसमें ज़रूरत है, कितने इंप्लीमेंटेशन की ज़रूरत है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि क्या उसका प्रॉपर ऑन पेज हुआ भी है कि नहीं हुआ है, फ्रेश वेबसाइट है बिल्कुल बन के अभी बिल्कुल तैयार हुई वेबसाइट, या कुछ पहले SEO का काम उसके ऊपर हो चुका है। तो इनके बेसिस पर भी बड़े सारे जो आपके चेंजेस है प्रपोजल में वो रिफ्लेक्ट होते हैं। तो मंथ 3 का आप देख सकते हो टास्क हैं किस टाइप के हम लोग जो बैकलिंक्स क्रिएशन है वो सारी चीज़ें करेंगे। उसके बाद पैकेजेस हैं, तो आप देख सकते हो बेसिक पैकेज है, एडवांस पैकेज है, प्रीमियम पैकेज है। इसमें हम इतने कीवर्ड्स पे काम करें, इस पर इतने कीवर्ड्स में, इस पर इतने कीवर्ड्स के ऊपर काम करें। अगर हमें पेड एड्स भी रन करने तो उसका हमने यहीं पर मेंशन कर दिया कि अगर पेड ट्रैफिक होगा, ठीक है, जिसके लिए हमें एड्स रन करना पड़ेगा, अगर हमें पेड ट्रैफिक चाहिए तो वो बजट वगैरह हम बाद में डिसाइड कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखो कीवर्ड एनालिसिस सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। कॉम्पिटिटर एनालिसिस भी होगी यहाँ पर, डेडिकेटेड SEO manager नहीं होगा, this will be yes, ये कॉम्पिटिटर एनालिसिस तो होगी पर डेडिकेटेड SEO person नहीं मिलेगा इस पैकेज में, और यहाँ पर आपको मिल रहा है, ठीक है। बाकी आप देख रहे हो ऑन पेज की एक्टिविटीज़ लगभग सभी हो रही हैं, ठीक है। बस यहाँ पर ऑन साइट अगर ब्लॉग वगैरह इंटीग्रेशन आपको करना है तो वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर ऑफ पेज में हम आ जाएँ तो ऑफ पेज में गूगल my business के ऊपर काम नहीं होगा, बट इन पैकेजेस में गूगल my business के ऊपर भी काम होगा। कंटेंट से रिलेटेड जो है आर्टिकल राइटिंग नहीं होगी, ब्लॉग राइटिंग नहीं होगी, इस वाले पैकेज में भी नहीं है, एडवांस वाले पैकेज में, राइट। तो इसके हिसाब से आप प्राइसिंग जो है वो डिसाइड कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों में ये सारी चीज़ें नहीं है।
मंथली रिपोर्ट्स मिलेंगी, सर्च इंजन रैंकिंग की रिपोर्ट होगी, गूगल एनालिटिक्स की रिपोर्ट मिलेगी, ऑफ पेज इंप्लीमेंटेशन जो भी किया गया है, क्योंकि जो भी आप बैकलिंक्स वगैरह बनाओगे उसका डेटाबेस क्रिएट करोगे उसकी रिपोर्ट आप दोगे, किस टाइप का सपोर्ट आप उनको दोगे, ईमेल का या कॉल का, वो सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आप मेंशन करोगे। जो यहाँ पर चीज़ें हैं ना, जो मैंने ऊपर आपको बताई थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो आपका शेड्यूल है, जो टाइमलाइन है, किस हिसाब से आप काम करना शुरू करोगे, यहीं पर बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। और ये सारी चीज़ें आप बनाते हो उसी बेसिस पर जो आपने एक ऑडिट किया। ऐसा नहीं कि जनरल आप बना दोगे, क्योंकि हो सकता है कोई ऐसी वेबसाइट है जो 3 पेज की है, तो अब उसका ऑन पेज की हम बात करें तो उसका ऑन पेज 5 दिन में ही खत्म हो जाएगा, या 2 दिन में ही खत्म हो जाएगा, या 3 दिन में ही खत्म हो जाएगा, है ना। तो ये डिपेंड करता है कि वेबसाइट का स्ट्रक्चर कितना बड़ा है, वेबसाइट कितनी बड़ी है, उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो इन सारी चीज़ों के बाद आप देख सकते हो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, पेमेंट टर्म्स यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। और सर्च इंजन के जो भी हमें क्रेडेंशियल्स वगैरह चाहिए होंगे उसके भी रिलेटेड टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। इसके अलावा जो आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो, ठीक है, जो भी आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो इस बात के लिए कि दोनों पार्टीज़ के बीच में जो है प्राइवेसी मेंटेन रहे, वो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स भी इन्वॉल्व होते हैं, छोटे से कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ताकि सारी चीज़ें ठीक हों। उसके बाद कंक्लूजन है यहाँ पर, ठीक है, and we agree to hold your proposal open for acceptance till this particular date. तो आप देख सकते हो इस टाइप से आप प्रपोजल बना सकते हो। इंपॉर्टेंट ये ऐसा नहीं कि यही टेम्पलेट आप कॉपी कर लो, यही टेम्पलेट आप सबको भेजते रहो। The important thing is कि आप एलिमेंट समझो कि किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें बनाई गई हैं, किस पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं, उन्हीं के बेसिस पर आप फर्दर भी चीज़ें अपने प्रपोजल में भी मेंशन कर सकते हैं। प्रपोजल की सक्सेस, मैंने यहाँ तक देखा है, प्रपोजल की सक्सेस इस बात पर डिपेंड करती है कि आप उसको कितना क्लाइंट स्पेसिफिक बना रहे हो। क्लाइंट स्पेसिफिक मतलब जनरलाइज्ड प्रपोजल नहीं। आज कोई भी क्लाइंट जनरलाइज्ड प्रपोजल नहीं सुनना चाहता, वो ये समझना चाहता है कि आपने मेरी वेबसाइट की स्टडी करी है, अब मेरी वेबसाइट में आपने कुछ कमियां देखी हैं, इसके बेसिस पे आप हमें बेस्ट क्या प्रपोज कर रहे हो, आप हमारे बिजनेस ग्रोथ में किस हिसाब से हेल्प कर सकते हो, आप हमारी वेबसाइट की रैंकिंग किस हद तक बढ़ा सकते हो, कितना टाइम लगेगा, क्या आप एक्टिविटीज़ करोगे, क्या हमारा प्रोजेक्शंस है। आप इसमें एक और सेक्शन ऐड कर सकते हो प्रोजेक्शन का भी, कि हम क्या प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये एक तरीके का प्रोजेक्शन है, हम इसकी गारंटी नहीं ले सकते, आपको बोलना पड़ेगा कि it is not guaranteed, asterisk mark करना पड़ेगा वहां पर आपको। बट अगर हम इन जो भी हम यहाँ पर टाइमलाइंस डिसाइड कर रहे हैं, इन टाइमलाइंस के ऊपर अगर हम लोग चलें, जो भी हम लोगों ने स्टेप्स डिसाइड किए हैं तो हम चलें, तो हम ये अचीव कर सकते हैं, बट अचीव हो जाएगा इसकी गारंटी नहीं, फाइन। तो इस टाइप से आप जो कुछ जो फ्यूचर में आप उनको रिजल्ट्स ला के दे सकते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। काइंड्स ऑफ फोरकास्ट आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, या फ्यूचर में आप क्या कर सकते हैं उनके लिए, तो वो एक छोटा सा सेक्शन आप उसको भी फर्दर यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया यहाँ पर कंक्लूजन आपने देखा, ठीक है, कि ये कंक्लूजन है। तो ये सारे सेक्शंस हैं जो इंपॉर्टेंट है। और मैंने आपको बताया कि इसके साथ अगर आप एक बेसिक सी ऑडिट रिपोर्ट अटैच कर दोगे तो और सोने पे सुहागा हो जाएगा, ठीक है। और आपको अटैच करनी भी चाहिए, ठीक है। वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको उस टाइप की जो ऑडिट रिपोर्ट्स हैं उनको भी आपको अटैच करना है, क्योंकि उनको पता चले कि क्या कमियां हैं और किस लेवल पर काम हो सकता है। देखो कई बार आपको भी ये लगता होगा कि अगर मैं सारी चीज़ें उनको बता ही दूँ तो फिर वो हमसे ही सर्विसेज क्यों लेंगे, हो सकता है वो खुद करा लें, या फिर हो सकता है इन हाउस टीम रख, या हो सकता है वो किसी और को प्रोजेक्ट दे दें, हमें ना दे। देखो ये डर हमेशा रहेगा, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पूरी स्ट्रैटेजीज आप नहीं बताओगे, बट कुछ चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी कि ये कमी है, ठीक है। हम ये नहीं बता रहे हैं कि हम उनको इस टाइप से दूर कर देंगे, ठीक है। यहाँ SEO टाइमलाइन में हम ओवरऑल चीज़ें लिखते हैं, हम अंदर की स्ट्रैटेजीज नहीं मेंशन करते हैं। तो वो गैप आपको ढूंढ के रखना पड़ेगा कि ऐसा ना हो कि आप सारी पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी जो आपके दिमाग में है एक प्रोजेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से वही आप डिस्क्लोज कर दो, ऐसा नहीं होता। ये जब आप क्लाइंट के साथ आप जब काम करना स्टार्ट कर देते हैं उसके बाद ये चीज़ होती है जब आप अपनी स्ट्रैटेजीज वगैरह डिस्कस करते हैं कि अब हम टाइम में इस टाइप से मूव करेंगे। मैंने बोला कि हम ऑफ पेज करेंगे, बट किस स्ट्रैटेजी के बेसिस पे करेंगे वो आप प्रपोजल में नहीं मेंशन कर सकते, वो तो जब क्लाइंट आपके साथ आएगा तब आप मेंशन कर सकते हो, फाइन। तो अगर मेंशन भी कर देते हो तो बस डर यही होता है कि क्लाइंट हो सकता है कि उसको चीज़ें पता हो जाएं उस हद तक कि फिर वो उसे आपकी सर्विसेज की ज़रूरत ना पड़े, बट ऐसा केस बहुत कम होता है। बट हम मान के चलते हैं, रियलिटी में कुछ भी हो सकता है, तो मान के चलते हैं प्रैक्टिकली हो भी सकता है, ठीक है। तो हम इस चीज़ को मान के चलते हैं, तो हम बहुत ज़्यादा डिटेल्ड में सारी स्ट्रैटेजीज हम नहीं बता सकते यहाँ पर, बट हाँ उतनी चीज़ें आपको यहाँ पर रखनी होंगी जो बेसिकली क्लाइंट को कन्विंस करने के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.